पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले।
दोस्तों, देवानंद ने अपने से छोटे एक्ट्रेस को हमेशा आगे बढ़ने और बेहतर काम के लिए प्रेरित किया है। Zeenat Aman एक ऐसी ही एक्ट्रेस हैं जिन पर देवानंद की खास कृपा दृष्टि बनी रही। देवानंद ने अपने से 30 साल छोटी Zeenat Aman के साथ न सिर्फ काम किया बल्कि उन्हें स्टार भी बना दिया। यह बात Zeenat Aman भी मानती है। Zeenat Aman को जब फिल्म हलचल से कोई खास पहचान नहीं मिली तो वे परिवार के साथ विदेश जाकर बसने की तैयारी करने लगी। वे जब देश छोड़ने वाली ही थी कि तभी उनके पास देवानंद का फोन आया और उन्हें फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा में काम करने का ऑफर दिया। इस फिल्म में उन्हें स्टार बना दिया। वे इसमें देवानंद की बहन के रोल में नजर आई थी। Zeenat Aman ने इंस्टाग्राम पर एक लंबे पोस्ट में देवानंद को अपना स्टार मेकर बताया। उन्होंने पोस्ट में लिखा, 1970 का वह दौर था, मुझे लगता था कि ओपी रहलन मुझे लेकर कुछ दुखी थे। उन्होंने मुझे हलचल में छोटा सा रोल दिया था जिसका थोड़ा बहुत असर पड़ा। मैं अपनी माँ और सौतेले पिता के साथ मल्टा देश में बसने की तैयारी कर रही थी। देवानंद और उनकी कंपनी नवकेतन की टीम उस वक्त फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा की कास्टिंग के लिए कलाकारों की तलाश कर रही थी। फिल्म मेकर ओपी रहन ने उनसे मेरा जिक्र किया। Zeenat तब एक किशोरी थी। वे मां के साथ देवानंद और उनकी टीम से मिलने के लिए पहुंचे। मुलाकात के कुछ दिनों बाद फोन के घंटे खनखनाई। Zeenat को फिल्म में स्क्रीन टेस्ट के लिए बुलाया गया। Zeenat ने आगे बताया, मेरा परिवार देश छोड़ने के लिए तैयार था, लेकिन देव साहब ने मुझे और मेरी मां को मनाया और यात्रा को टालने के लिए कहा। Zeenat माल्टा जाने के बजाय काठमांडू पहुंच गई। वहां वे एक मशहूर होटल में रुकी। फिर उन्हें फिल्म की शूटिंग के लिए बुलाया गया। एक्ट्रेस ने बताया कि वह अपने पहले शूट के दौरान इतना घबराई कि वह अपने डायलॉग तेजी से बोल रही थी, जिसे देखकर Zeenat आज भी हंसती हैं। उस दौर में फिल्म में रिलीज होने में काफी वक्त लगता था। Zeenat और उनकी मां देश छोड़ने की फिर से तैयारी करने लगे। देवानंद को जब पता चला तो वे उन्हें दोबारा रोकने के लिए कहे और आश्वासन दिया कि वे फिल्म की जल्दी एडिटिंग करवाकर इसे रिलीज भी करवा देंगे। फिल्म रिलीज हुई और काफी सफल रही। Zeenat Aman स्टार बन गई। देवानंद ने Zeenat को फिर अपनी अगली फिल्म हीरा पन्ना का ऑफर दिया। देवानंद और Zeenat के बाद में डार्लिंग और कालाबाज जैसे फिल्मों में भी काम किया। इकहत्तर साल की Zeenat Aman आजकल सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। वेल दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.